कि पहाडों से एक आवाज आई थी ये कहानी दादी ने सुनाई थी एक परी रहती थी बादलों में एक लड़का गिना जाता था बागलों में कहता था बादलों से कोई आने वाला है जमीन पर उतर कर मेरी सांसों में समाने वाला है उसे बिना देखे इजहार करता हूं कहता मैं उसे कुछ से भी ज़ादा प्यार करता हूँ इस कदर वो मेरे दिल और दिमाग में च्छाई रहती है सोचता हूँ क्यों मेरा उसकी यादों से तलाक नहीं होता इश्क करके अपनी मर्जी से किसी गेर पर आबरू लुटाई नहीं जाती सिर्फ खुदा पूजने से हर कोई पाक नहीं होता और लगता है तुम्हें महबत का नाम नहीं सुना किसने कह दिया जीते जी इनसान खाक नहीं होता